Hello friends, good morning all of you. ये आज का आपका क्लास नंबर छः है। इसके पहले आपको पाँच करवा चुके हैं, अगर नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। ये CGL previous year question पे बेस्ड क्वेश्चंस है, ठीक है, जो कि दस क्वेश्चंस है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्वेश्चंस नंबर वन, ठीक है। क्वेश्चंस नंबर वन है कि एक प्राकृतिक संख्या को, कोई संख्या है नौ दस बारह पंद्रह से विभाजित कर किया जाता है तो प्रत्येक दशा में तीन शेष बचती है। तो ऐसी जब क्वेश्चंस आए कि प्रत्येक दशा में तीन शेष बचे तो ऐसी सभी संख्या में सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी? तो ऐसी संख्या में आप क्या करेंगे, जो संख्या दिया है आपको नौ दस बारह पंद्रह, इसका एलसीएम ले लेंगे। तो इसका एलसीएम आएगा आपका एक सौ अस्सी। क्या आएगा? एलसीएम एक सौ अस्सी। आप जैसे लेते हैं वैसे ले लीजिएगा, वन एटी आएगा। और जो शेष बचता है उसको ऐड कर देंगे वन एटी थ्री, आपका आंसर जाएगा वन एटी थ्री, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस। क्वेश्चन है कि इक्कीस प्रेक्षणों का माध्य चालीस है। इक्कीस प्रेक्षण है, ठीक है, का माध्य कितना है? इक्कीस प्रेक्षण का, इक्कीस प्रेक्षण का माध्य चालीस है। ये हो जाएगा आपका एट फोर जीरो, आठ सौ चालीस टोटल। तो दस प्रेक्षणों में से प्रत्येक का मान बढ़ा दिया जाता है। दस परीक्षणों में से प्रत्येक का मान जो है ना इक्कीस बढ़ा दिया जाता है। कितना? क्वेश्चन में मिसप्रिंट है, इक्कीस बढ़ा दिया जाता है। तो परीक्षणों का नया माध्य, तो दस परीक्षण में इक्कीस बढ़ा दिया जाता है। कितना बढ़ा दिया जाता है? इक्कीस, तो दो सौ दस बढ़ जाता है। अब कितना हुआ ये, ये हो जाएगा दस सौ जीरो पाँच, सॉरी कितना हो गया, दस सौ पचास, हाँ दस सौ पचास हो गया। देखिए टोटल दस सौ पचास तो हो गया, लेकिन यहाँ परीक्षण की संख्या नहीं बढ़ रही है। यहाँ बोल रहा है दस परीक्षणों में से प्रत्येक का मान बढ़ा दिया गया इक्कीस, मतलब इक्कीस परीक्षण था उसमें दस परीक्षण को इक्कीस बढ़ा दिया गया उसका वैल्यू, ठीक है। तो परीक्षण तो वही रहा इक्कीस, ठीक है। तो इक्कीस से इसको भागा देंगे तो अब आ जाएगा पचास, माध्य कितना आ जाएगा पचास। आंसर क्या होगा? डी। यहाँ मिसप्रिंट था, इक्कीस बढ़ा दिया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, अड़तालीस लोग किसी काम को सत्रह में सत्रह दिन में कर सकते हैं। तो अड़तालीस लोग हैं और किसी काम को सत्रह दिन में कर सकते हैं, ये हो गया टोटल काम। छः दिन बाद चार कामगार काम छोड़ देते हैं, तो छः दिन बाद चार कामगार न काम छोड़ते हैं, तो छः दिन तक अड़तालीस लोग काम करेंगे। अब आया चार, छः दिन बाद चार कामगार छोड़ते हैं, तो चार कामगार छोड़ेंगे अड़तालीस में से चार, तो बच गए चौवालीस। ये चौवालीस कितने दिन करेंगे, मान लेते एक्स दिन, तो यही जो एक्स दिन आंसर आएगा वो आपका बचा हुआ काम एक्स इतने दिन में पूरा होगा, ठीक है। वही क्वेश्चंस का आंसर, वही क्वेश्चंस पूछा जा रहा है। तो अड़तालीस गुने सत्रह रहने दीजिए ऐसे ही, ठीक है। अब ये कर देंगे छः गुने अड़तालीस, ये हो जाएगा आपका कितना, सॉरी एक मिनट, यहाँ अड़तालीस कॉमन ले ले, ले लेते हैं इधर, चलिए एक बार लिख लेते हैं, एक बार लिखा गया तो चलिए इसको क्या करेंगे, इसको इधर लाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा, ठीक है। इसको अगर इधर लाएंगे तो ये माइनस हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, इक्वल, क्या हो जाएगा, इक्वल, ठीक है। तो यहाँ अड़तालीस कॉमन लीजिए, यहाँ सत्रह माइनस छः ये हो जाएगा फोर्टी फोर एक्स। तो ये अड़तालीस गुने ग्यारह is equal to forty four x. तो ये ग्यारह से ग्यारह चार बार में कट गया, ये चार ये बारह बार में कट गया, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया आपका, सी ट्वेल्व, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका आंसर। अगर आप लोगों ने अभी तक डे टू डे स्टडी को चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पीछे नीचे आपको इस चैनल के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में day to day day to day study का आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, नीचे होगा, ठीक है। वहाँ पे क्लिक करेंगे आप, सुबह साढ़े नौ बजे दरोगा जो पिछला बार एग्जाम हुआ है उसका सेट फोर रीजनिंग का बीस क्वेश्चंस हूबहू डिस्कशन कराया जा जाएगा, जो साढ़े नौ बजे अपलोड हो जाएगा वीडियो, आप जाके वहाँ देख सकते हैं। इसके पहले मैंने तीन करवा दिया है, ठीक है, और तीन करवा चुका है जो वो लोगों ने देखा है। अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख सकते हैं, और चैनल पर जाएंगे तो वीडियो अच्छा लगेगा तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपका फोर, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आवर्ती दशमलव का उदाहरण है? आवर्ती दशमलव होता है शांत दशमलव, मतलब सॉरी अशांत दशमलव जो कि ना कटे, ठीक है। तो आप देखिएगा यहाँ ऑप्शन में, यहाँ साठ है तो ये देखिए चौबीस और साठ है, तो ये तो कट जाएगा ना, दस गुने छः कर सकते हैं इसको चौबीस को, तो ये छः से कट जाएगा, ये तो पूरा कट रहा है। इसी तरह यहाँ कट रहा है, ये भी कट रहा है, लेकिन चौबीस बटे नब्बे जो है वो अशांत है, ठीक है। इसको पूरा कैलकुलेट नहीं कर सकते, पॉइंट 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 में आएगा ये, ठीक है। तो आपका आंसर क्या जाएगा, सी नंबर, ये अशांत दशमलव है। Question number five, question number five है, यदि मैं एक वस्तु को रुपये पाँच सौ पंचानवे बेचता हूँ, यानी विक्रय मूल्य आपका दिया हुआ है कितना, पाँच सौ पंचानवे, यानी जिसको सेलिंग प्राइस बोलते हैं, सेलिंग प्राइस पाँच सौ पंचानवे, और कितना का प्रॉफिट होता है उन्नीस प्रतिशत का, तो प्रॉफिट प्रॉफिट कितना है उन्नीस परसेंट, तो लाभ होता है। यदि मैं इसे चार सौ पचहत्तर में बेचता हूँ, अगर फिर इसे मैं चार सौ पचहत्तर में बेच रहा हूँ, चार सौ पचहत्तर में, तो मुझे अब क्या होगा, तो इन दोनों की सहायता से पहले कॉस्ट प्राइस निकालेंगे। तो एक फार्मूला बताए थे आपको, S P equal to C P into hundred plus profit upon hundred, ये प्रॉफिट परसेंट है। यहाँ देखें एस पी दिया हुआ है आपको पाँच सौ पंचानवे, कितना दिया हुआ है एस पी, पाँच सौ पंचानवे।
सीपी नहीं पता निकालना है, और यहाँ पी कितना है उन्नीस, तो ये हो जाएगा एक सौ उन्नीस बटे सौ, ये कट जाएगा इसमें पाँच बार में, तो सीपी कितना आ जाएगा पाँच सौ। तो सीपी कितना आ गया फाइव हंड्रेड, मतलब कॉस्ट प्राइस आ गया, विक्रय क्रय मूल्य बोल लीजिए पाँच सौ। और बेच कितना मेरा है सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य चार सौ पचहत्तर। आप ही देखिए खरीदे पाँच सौ में, बेच रहे हैं चार सौ पचहत्तर में, तो हानि हुआ कितना का पच्चीस का, पाँच सौ में चार सौ पचहत्तर घटा दीजिए, और क्रय मूल्य नीचे आता है यानी कि पाँच सौ गुने सौ, पाँच सौ गुने सौ, ये कट जाएगा यानी पाँच परसेंट का हानि हुआ। तो हानि प्रतिशत क्या होता है, हानि निकालने का फॉर्मूला देखिए, अगर चाहिएगा फार्मूला तो फार्मूला होता है हानि परसेंटेज निकालने का, हानि बटे क्रय मूल्य गुने सौ। तो देखिए हानि पच्चीस था, नीचे क्रय मूल्य पाँच सौ है और गुने सौ, ये होता है आपका हानि प्रतिशत निकालने का फॉर्मूला। तो आ गया आपका पाँच प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर सिक्स, दो संख्या का मासा ग्यारह और उनकी लासा तीन सौ तीस है, मतलब महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक दिया हुआ है, उनमें से एक संख्या पचपन है तो दूसरी संख्या क्या होगी। देखिए इस केस में जो रिलेशन होता है वो होता है एच सी एफ यानी कि लघु मतलब महत्तम समापवर्तक गुने एल सी एम, लासा जो होता है बराबर होता है एक संख्या इंटू दूसरा संख्या, जो दो संख्या होती है वो एक संख्या इंटू दूसरी संख्या का। तो एच सी एफ आपको ग्यारह दिया हुआ है, एल सी एम आपका तीन सौ तीस दिया हुआ है, एक संख्या पचपन दिया है, तो दूसरी संख्या निकाल लीजिए, ग्यारह पचे पचपन, और ये कट जाएगा आपका छियासठ बार में, तो आंसर जाएगा सी नंबर। ठीक है, बस आसान क्वेश्चन था ये, क्वेश्चन सेम टू सेम उसी पे बेस्ड है, आप कमेंट करके इसको बताएंगे कि क्या होगा। ठीक है, कैसे देखिए, कैसे लासा है दिया हुआ, मासा दिया हुआ है, संख्या एक दिया हुआ है, दूसरा संख्या आप निकालिएगा, क्या आता है कमेंट में बता देंगे। क्वेश्चन नंबर एट, देखिए इसका डायरेक्ट फार्मूला होता है, अगर इस तरह का क्वेश्चन दिया हो तो इसका डायरेक्ट फार्मूला क्या होता है निकालने का, A square plus one by A square का डायरेक्ट फार्मूला होता है one minus one by A square का होल स्क्वायर माइनस नहीं प्लस टू, ये फार्मूला होता है। तो आप देखिए सात दिया हुआ है आपको यहाँ पे, तो सात का स्क्वायर कर देंगे प्लस टू कर देंगे तो ये फिफ्टी वन आ जाएगा, जो कि राइट आंसर है ए नंबर। तो इसको अगर आप नहीं याद है तो दोनों साइड स्क्वायर कर दीजिए, तो A minus one by A का ये दूसरा मेथड है, होल स्क्वायर कर दीजिए, फिर सात का स्क्वायर हो जाएगा, इसका हो जाएगा A square minus one by A square, A minus B का होल स्क्वायर पता है ना, यहाँ प्लस होगा माइनस टू ए बी, ठीक है, तो हो जाएगा ये फोर्टी नाइन। ठीक है, ये देखिए ये ये कट जाएगा, तो कितना हो गया यहाँ से A square plus one by A square is equal to forty nine plus two यानी फिफ्टी वन, ये माइनस प्लस में हो जाएगा इधर जाके ये, तो आपका क्या हो जाएगा ये नंबर। ठीक है, आप लोग से फिर बोल रहे हैं, अगर आप लोगों ने day to day study channel को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आपको दरोगा सेट फोर का आज साढ़े नौ बजे वीडियो मिल जाएगा। आप वहाँ पे जाएं और देखें, आपको बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। आपको twenty out of twenty questions हर एक दिन करवाते हैं, जो कि सेम टू सेम आया होगा क्वेश्चंस होगा, ठीक है। इसके बाद सारा डिटेल उसमें वहाँ मिल जाएगा। ये क्वेश्चंस हो गया, हाँ हो गया। क्वेश्चंस नंबर नाइन, ये क्वेश्चंस आपको कल करवा चुके हैं। बस डिफरेंस क्या था कि यहाँ पाँच साल पहले है, वहाँ था छः साल बाद, ठीक है। तो देखिए क्या है क्वेश्चंस की एक्स और वाई है, क्या है इसके अनुपात वर्तमान आयु का तीन है, तो मान लेते हैं तीन एक्स है ये और ये फोर एक्स है, ठीक है। बोल रहा है कि पाँच साल पहले, तो चलिए देख लेते हैं कि पाँच साल पहले तो ये थ्री एक्स होगा, ये माइनस पाँच, पाँच साल पहले तभी तो होगा, और ये हो जाएगा आपका नीचे फोर एक्स माइनस पाँच का अनुपात कितना था, पाँच अनुपात सात, तो गुना करिए इसको, ये हो जाएगा इक्कीस, क्या हो जाएगा इक्कीस माइनस पैंतीस, इसको करिएगा तो बीस माइनस पच्चीस, ठीक है। तो इक्कीस में से बीस जाएगा तो एक, और इधर पैंतीस में से पच्चीस जाएगा तो यहाँ एक्स होगा, यहाँ भी एक्स होगा, तो यानी एक्स होगा, और पैंतीस में से पच्चीस जाएगा तो दस, तो एक्स बराबर दस आ गया। तो y का वर्तमान आयु फोर एक्स है, तो कितना हो गया चालीस। आपका आंसर हो जाएगा D number. Question number ten, ये सिंपल करने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए आज का क्वेश्चन था जो थोड़ा सा इजी था, लेकिन आपको बता चुके हैं तो आपको इजी लगना चाहिए अब, ठीक है। ये क्या है, दो के पावर आठ है, ठीक है, दो के पावर आठ माइनस एक, ठीक है। ये देखिए रूट टू, रूट टू का पावर क्या है ट्वेल्व। तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि कोई भी संख्या अगर रूट में होता है, रूट एक्स, ठीक है, रूट एक्स, तो क्या होता है, अगर इसको हटाना चाहें तो एक्स के पावर में क्या आ जाता है, वन बाई टू, ठीक है। ये रूट का पावर का मत, रूट का मतलब क्या होता है, वन बाई टू होता है पावर, ठीक है। तो इसी तरह यहाँ देखिए, यहाँ दो का पावर आठ हो जाता है आपका दो सौ छप्पन माइनस एक, ठीक है। अब रूट टू है तो इसको टू लिखेंगे, अब पावर वन बाई टू आ जाएगा, और ऑलरेडी यहाँ पावर है ट्वेल्व, तो इस टू से ये कट जाएगा छः बार में, तो यहाँ दो सौ पचपन आ जाएगा ऊपर, और नीचे क्या आएगा दो के पावर छः, जो कि दो के पावर छः होता है आपका चौंसठ, तो दो सौ पचपन पावर नीचे चौंसठ, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर क्या होगा सिक्सटी फोर, दो सौ पचपन बटे सिक्सटी फोर, ठीक है। तो ये था आज का सेशन आपका।
और प्लीज़ जाइए, अभी आपको मिल जाएगा रीजनिंग का चौथा सेट दरोगा का डे टू डे स्टडी पे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाएंगे आप देखेंगे, अगर आपको अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब करेंगे। इसी तरह आपको डेली प्रतिदिन वीडियो मिलेगा वहाँ पे, ठीक है। तो अपना ख्याल रखिए और आसपास साफ रखिए। बाय।
यदि आप JPSC की तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के लिए डाउनलोड करें आज ही हमारा।